और आज की बड़ी कबर काटमांडू, नेपाल काटमांडू से है जो हाँ पर प्लेन क्रेश में 5 लोगों की मौत हो गई है काटमांडू से पोखरा जा रहा विमान हाथ से कर शिकार हो गया है 19-18 विमान में सवार थे, क्रेश होने के बाद विमान में आग लग गई उडान भरते समय हाथसा हुआ है और त्रिबुवन इंटर्नाशनल एपोर्ट पर विमान क्रेश हुआ है विमान क्रेश होने के दौरान की तस्वीरे भी आपको दिखाएंगे दिल देहला देने वाला मामला आज ये नेपाल की काटमांडू में हुआ है त्रिबुवन एपोर्ट की तस्वीरे आप देख रहे हैं ये वो विमान है जो पूरी तरह से जलकर नश्ट हो चुका है इस विमान में 19 लोग सवार थे पूर मेंबर्स के साथ कुल मिला के 19 लोग इस विमान में सवार थे जो उडान भरने ही जा रहा था देखिए उडान भरने से पहले कुछ तकनीकी घराबी जो आई है टेक ओफ के दौरान ही हाथसा हो गया और पांच लोगों की जान जा चुकी है मतलब आप कह सकते हैं कि जैसे विमान के अंदर आग लगी है आग फैलती चली गई और उससे पहले कई यात्रियों ने उतर कर विमान से अपनी जान बचा ली है क्रू मेंबर के भी काफी लोग इस विमान में सवार थे पांच लोगों की हाला की एक बड़ा अपडेट आपको दे देते हैं उननिस लोग इस विमान में जो सवार थे उसमें मरने वालों का आखड़ा बढ़ गया है पांच से जादा अठारा लोगों पर यह आखड़ा पहुंच गया है अठारा लोगों की मौत हो गई है आपको बता देते हैं कि जैसी तस्वीरे सामने आई हैं उनको देखकर अंदाता लगाया जा सकता है कि किसी का भी बच्चना इस हादसे में नामुम्किन है बहराल उननिस लोगों की जानकारी मिल रही है जो इस विमान में सवार थे लेकिन अठारा लोगों की अब नेपाल सरकार की तरफ से मौत की पुष्टी की गई है दो तस्वीरे जहां पर जलने के बाद विमान की जो हालत हुई है आप देख सकते हैं तो टेक ओफ के दौरान यहादसा हुआ है भेंकर भीशन हादसा भयावे तस्वीरे उस वक्त की भी आप देख रहे हैं जब विमान में आग लगी टेक ओफ के दौरान यहादसा हुआ है टेक ओफ के दौरान तकनी भी खराबी के चलते विमान में आग लगी है और आग देखे पूरे विमान में फैलती चली गई जिस तरह से पूरे विमान को इस आग ने अपनी चपेट में लिया है, अपनी लप्टों में घेरा हुआ है, इसमें 18 यात्मियों की द्यान जाने की पुष्टी कर दी गई है बड़ी ख़बर नेपाल के काठ मांडू से इदो तस्वीरे आपके टेलिविजन स्क्रीन पर एक्स्क्लूजिवली आपको हम दिखा रहे हैं और उसी मुल्क से आ रही है इक ख़बरे यहाँ पर नेपाल के काठ मांडू नेपाल के राजदानी काठ मांडू में आज ये दुखत हाथसा हुआ है नेपाल के लोग इस समें गमगीन है 18 लोगों की जान जा चुकी है जिन्होंने सोचा नहीं होगा कि इस तरह से विमान जो है टेक ओफ के दौरान हाथसे का शिकार हो जाएगा हलाकि आपको जानकारी देते हैं नेपाल से अकसर विमान के जो उडान के दौरान की आग लगने की या फिर दुरगटना की खबरे आती हैं उसमें कुछी समय पहले 2023 में भी ऐसी ही खबर आई थी जिसमें 72 लोगों ने अपनी जान गवाई थी और अब एक बार फिर से ये स पूरे इलाके को घेरा हुआ है तिववन एपोच की तस्वीरे आप देख रहे हैं विमान में जब हादसा हुआ उसके बाद जो तस्वीरे निकलकर सामने आई आग की उची उची लप्तों से पूरा विमान घेरा हुआ देखा गया हर किसी ने ये मंजर देखा और अपने पून में जो रिकॉर्ड किया है तस्वीरे दिल देला देने वाली सामने आ रहे हैं अठारा लोगों की मौत हो गई है अब इस मूरे मामले पर नेपार प्रशासन की तरफ से जांच रिठा दी गई है ये देखिए बापको एक्स्क्लूजिव तस्वीरे दिखा रहे हैं य जैसे वो इन तस्वीरों में आप देख पाएंगे छोटी सी जहलक उसकी उडान भरते ही टेक ओफ करते ही ये विमान धराशाई हो गया और इसमें आफ लग रहे हैं अचारा लोगों की मौत की पुष्टी की गई है अब जैसे जैसे आगे जाज बढ़ेगी वैसे वैसे त जान का नुकसान उतनी ही लोगों का हुआ है जो इस विमान में सवार थे आप ये सोचिए कि अगर उडान भरने के बाद किसी रिहाईशी इलाके से या फिर किसी गाउं के उपर से अगर ये विमान गुजरता और फिर नीचे गिरता तो कितना बड़ा नुकसान होता एक्स ये विमान जो है उडान भरते ही धडाम हो जाता है जिसमें 18 लोग जो है उनकी मौत हो गई है जबकि 19 लोग इस विमान में सवार थे